लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर यूपी में BJP तैयार कर रही नई रणनीति, लागू हुआ तो विपक्षियों के उड़ जाएंगे होश। यूपी में भाजपा ने लागू किया 70+ का नियम तो इन सांसदों का कट जाएगा पत्ता, कईयों की हो रही थी लगातार जीत। लोकसभा चुनाव 2024 में प्रचंड जीत के लिए एक बार फिर तैयार हुई BJP. आज तक के सर्वे में यूपी में फिर खिलेगा फूल, 70 सीटों पर होगी भारी जीत। लोकसभा चुनाव 2024 का बिगुल अगले एक महीने में कभी भी बज सकता है। इस बीच भाजपा समेत सभी दल अपने उम्मीदवारों के बारे में भी मंथन करने लगे हैं। सपा ने तो डिंपल यादव, धर्मेंद्र यादव समेत 16 लोगों के टिकट भी फाइनल कर दिए हैं। वहीं भाजपा के टिकटों को लेकर सबसे ज्यादा जद्दोजहद चल रही है। इसकी एक वजह यह है कि भाजपा की ओर से उम्र, प्रदर्शन और सामाजिक समीकरणों के आधार पर टिकट फाइनल किए जा सकते हैं। पिछले दिनों खबर आई थी कि भाजपा इस बार 70 साल से अधिक की आयु वाले नेताओं को सांसदी से बाहर रखने पर विचार कर रही है। हालांकि कुछ अपवाद भी हो सकते हैं। यदि पार्टी ने 70 साल की उम्र वाले नेताओं को बाहर रखने के प्लान पर काम किया तो फिर गाजियाबाद से लेकर देवरिया तक कई दिग्गज नेता रेस से बाहर हो सकते हैं। गाजियाबाद से लगातार 2014 से ही सांसद चुने जा रहे वीके सिंह की उम्र 72 साल हो चुकी है। ऐसे में उनके टिकट पर संशय माना जा सकता है। यहां से रह रहकर कुमार विश्वास को लेकर भी लोग कयास लगाते रहे हैं। कानपुर से सांसद सत्यदेव पचौरी की उम्र भी 76 साल है और बरेली से लगातार चुने जा रहे दिग्गज नेता संतोष गंगवार भी 75 बरस के हो चुके हैं। ऐसे में इन दोनों वरिष्ठ नेताओं की सांसदी पर ब्रेक लग सकता है। मथुरा की सांसद हेमा मालिनी भी अब 75 साल की हो गई हैं। प्रयागराज की सांसद रीता बहुगुणा जोशी की उम्र भी 74 साल है। वो बहुत ज्यादा सक्रिय भी पिछले कुछ समय से नहीं दिख रही हैं। ऐसे में उनका टिकट कटने की भी चर्चाएं हैं। ऐसे ही बहराइच से सांसद अक्षयलाल गौंड की उम्र भी 77 साल हो गई है और फिरोजाबाद के सांसद चंद्रसेन जादौन भी 73 साल के हो चुके हैं। इन दोनों नेताओं के टिकट पर भी संशय हो सकता है। डुमरियागंज के एमपी जगदम्बिका पाल और देवरिया से सांसद रमापति राम त्रिपाठी की आयु भी 73 साल हो चुकी है। ऐसे में इन नेताओं की चिंताएं भी बढ़ सकती हैं। इस बीच आपको बता दें कि आज तक ने एक सर्वे किया है जिसमें यूपी में भाजपा की 70 सीटों पर जीत की भविष्यवाणी की गई है। सर्वे के अनुसार 2024 में यूपी में भाजपा 70 सीटें जीत सकती है, जबकि सपा को 7 सीटें ही मिलने का अनुमान है। भाजपा की ही सहयोगी अपना दल को 2 सीटें मिल सकती हैं, जबकि कांग्रेस को 1 सीट पर जीत मिल सकती है। माना जा रहा है कि ये एक सीट भी रायबरेली की है जो कांग्रेस का गढ़ रही है और खुद सोनिया गांधी यहां से सांसद हैं। वेल, अगर आप भी राजनीति में रुचि रखते हैं तो आपको क्या लगता है कि 2024 में लोकसभा चुनाव के दौरान भाजपा को यूपी से कितनी सीटें मिलने का अनुमान है और क्या BJP को 70+ का फॉर्मूला अपनाना चाहिए या नहीं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।